आज है महाशिवरात्रि व्रत, जाने क्यों खास है यह त्यौहार। शुक्रवार 8 मार्च यानी आज भगवान शिव का पर्व महाशिवरात्रि मनाया जा रहा है। शिवरात्रि हिंदू धर्म का बहुत खास भगवान शिव को समर्पित है और फाल्गुन मास के चतुर्दशी के दिन पड़ने वाला यह शिवरात्रि भगवान शिव के सबसे खास व्रत में से एक माना जाता है, क्योंकि ऐसी मान्यता है कि शिवरात्रि भगवान शिव और माता पार्वती के विवाह के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। साथ ही धार्मिक मान्यता यह भी है कि इस दिन भगवान शिव मध्य रात्रि में भगवान ब्रह्म से अवतरित हुए। भगवान शिव के भक्त इस दिन व्रत रखते हैं और पूरी विधि विधान से पूजा अर्चना करते हैं। आपको बता दें कि भारतीय कैलेंडर के अनुसार माघ महीने में और उत्तर भारतीय कैलेंडर के अनुसार फाल्गुन के महीने में शिवरात्रि का व्रत मनाया जाता है। साथ ही भगवान शिव को समर्पित इस व्रत को पूरे भारत में बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन भगवान शिव का पूजा कर पूरे दिन भक्त उपवास करते हैं। साथ ही भक्तों की मान्यता यह भी है कि शिवरात्रि के दिन उपवास करने से सारी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। इस दिन भक्त भगवान शिव की पूजा में सामग्री के रूप में बेलपत्र, धतूरे का फूल, शहद, भांग, गन्ने का रस, सफेद फूल, हल्दी, चंदन और दूध से शिवलिंग पर अभिषेक करते हैं। सुहागन महिलाएं सज धज कर भगवान शिव की विधिवत रूप से पूजा अर्चना करती हैं। देवाधिदेव महादेव और माता पार्वती को सुहाग से जुड़ी चूड़ी, बिंदी और सिंदूर चढ़ाती हैं और घर परिवार की सुख शांति की कामना करती हैं। साथ ही महाशिवरात्रि व्रत बहुत ही प्रभावशाली माना जाता है। ऐसा भी माना जाता है कि कुंवारी लड़कियां शिवरात्रि का व्रत करती हैं तो उन्हें मनचाहा जीवन साथी मिलता है। हिंदू परंपरा के अनुसार इस महाशिवरात्रि के दिन व्रत, उपवास, मंत्र जाप और रात्रि जागरण का खास महत्व है। और साथ ही आपको बता दें कि धार्मिक मान्यताओं के अनुसार शिवरात्रि की पूजा चार पहर में की जाती है। इस बार भगवान शिव की प्रथम पहर की पूजा शाम छः बजकर पच्चीस मिनट से लेकर के नौ बजकर अट्ठाईस मिनट तक होगी, तो वहीं दूसरे पहर की पूजा नौ बजकर अट्ठाईस मिनट से मध्य रात्रि बारह बजकर इकतीस मिनट तक होगी। साथ ही तीसरे पहर की पूजा 9 मार्च मध्य रात्रि बारह बजकर इकतीस मिनट से सुबह तीन बजकर चौंतीस मिनट तक होगी, तो वहीं चौथे पहर की पूजा 9 मार्च सुबह तीन बजकर चौंतीस मिनट से छः बजकर सैंतीस मिनट तक होगी। साथ ही आपको बता दें कि इन चार पहर में भगवान शिव को जल, दही, घी और शहद से अभिषेक किया जाएगा। शिवरात्रि का व्रत रखने से धन, सम्मान, सुख, शांति की प्राप्ति होती है।